नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. पिछले कुछ समय से बिहार में जातिगत जनगणना को लेकर राजनीति काफी गर्म थी। जदयू और आरजेडी समेत कई पार्टियों ने लगातार जातिगत जनगणना करवाने की मांग की थी और भाजपा इस पर चुप्पी साधे हुए थी। लेकिन अब भाजपा ने अपना रुख साफ कर दिया है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दायर किया और उसमें कहा है कि 2021 में जो जनगणना होगी उसमें जातिगत जनगणना नहीं करवाई जाएगी। इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद है LJP के प्रदेश प्रवक्ता krish singh kallu. आइए हम इनसे जानते हैं कि इनकी पार्टी का इस मुद्दे पर क्या स्टैंड है। सर, क्या स्टैंड है LJP का इस मुद्दे पर?
देखिए, जातीय आधार जनगणना पे लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय chirag paswan जी और पार्टी का स्टैंड बिल्कुल ही क्लियर है कि जातीय जनगणना होनी चाहिए। बहरहाल अगर केंद्र सरकार इसको अगर नकारा है तो ये बात की चीज़ है। बिहार के मुख्यमंत्री श्री nitish kumar जी की अगुवाई में माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी से मुलाकात की गई थी। तो माननीय मुख्यमंत्री जी को अपने राज्य सरकार के खर्च से जातीय जनगणना करवाना चाहिए। हमारे नेता LJP के संस्थापक परम पूजनीय स्वर्गीय रामविलास पासवान जी, जो पद्म भूषण भी हैं, उन्होंने हर वक्त कहा था, मैं उस घर में दिया जलाने चला हूं जहां सदियों से अंधेरा ही अंधेरा है। शोषितों, पिछड़ों, दलितों की आवाज स्वर्गीय रामविलास पासवान हर वक्त वो बने रहे। अपनी हक की लड़ाई, बिहार की जनता की लड़ाई को उन्होंने सड़क से लेकर के सदन तक लड़ने का उन्होंने कार्य किया। बहरहाल nitish kumar जी को अगर केंद्र सरकार ने यह कह दिया है कि जातीय जनगणना वो नहीं कराएंगे, तो मुख्यमंत्री जी को किस अवस्था में प्रधानमंत्री जी और केंद्र सरकार ने यह कहा, ये तो बखूबी वही जानते होंगे, कारण जो भी हो। लेकिन बिहार में जातीय जनगणना होनी चाहिए और राज्य सरकार अपने खर्च से जातीय जनगणना करावे। लोक जनशक्ति पार्टी का यही मांग है और डिमांड है।
सर, बिहार में इस वक्त एनडीए की सरकार है जिसमें भाजपा और जदयू दोनों हैं गठबंधन में, लेकिन जदयू ने बार-बार जातिगत जनगणना की मांग की, इसके बावजूद भी भाजपा ने साफ इनकार कर दिया है। तो आपको क्या लगता है कि कहीं ना कहीं nitish kumar जी का पावर कम हो रहा है एनडीए में?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जो आज बिहार के बने हुए हैं, कहीं ना कहीं वो अनुकंपा पे ही मुख्यमंत्री बने हुए हैं।
बिहार की जनता ने जनता दल यू को पूरी तरीके से बिहार विधानसभा चुनाव में नकार दिया था और इकहत्तर से तैतालीस पे आ गया। मानो तो ईश्वर को भी नागवार गुजरा कि उनके दो दो विधायक अब इस दुनिया में नहीं हैं। खैर, उनको मैं नमन करता हूँ, किसी व्यक्ति के चले जाने पे मैं राजनीतिक नहीं करूँगा। बहरहाल ईश्वर को भी ना मंजूर है कि nitish kumar बिहार के मुख्यमंत्री रहें। और nitish kumar जी की स्थिति ये हो गई है कि फैसला लेना क्या है, और बिहार में करीब सत्रह साल से वो मुख्यमंत्री हैं प्रदेश के, उनके द्वारा किया गया पांच कार्य जो बिहार के जनता के लिए किया गया है, उस पांच कार्य को पटल पे वो रख के जनता को क्यों नहीं दिखाते हैं? स्वास्थ्य का मामला हो या शिक्षा का मामला हो, युवाओं छात्र छात्राओं को रोजगार का मामला हो, मुख्यमंत्री जी आप सत्रह साल से मुख्यमंत्री हैं बिहार के, ऐसी क्या जरूरत पड़ जाती है कि बिहार के छात्र छात्राओं नवयुवक को नौकरी के लिए, कमाने के लिए, अपने परिवार का पेट पालने के लिए दूसरे प्रदेश में जाने की आवश्यकता है? क्या बिहार राज्य में कोई कार्य नहीं हो सकते हैं जिससे कि बिहार के लड़के, बिहार के युवा युवाएं, छात्र छात्राओं, अच्छे कॉलेजेज नहीं हैं, अच्छे स्कूल नहीं हैं जहां लोग पढ़ सकें? मानो तो आप, आप अपने अगल बगल में ही आप देखो तो पता चले कि आपके जो बगल के पड़ोसी के लड़के कहाँ भाई पढ़ते हैं, तो वो गुजरात में पढ़ते हैं, वो दिल्ली में पढ़ते हैं, वो कलकत्ता में पढ़ते हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी, आप सत्रह साल से मुख्यमंत्री हैं, आपने क्या किया है बिहार में? एनडीए की सरकार ने उन्नीस लाख रोजगार की बात कही थी वोट लेने के पहले, क्या उन्नीस लाख रोजगार मिला? और तो और जब युवा साथी छात्र छात्राएं अपनी हक की लड़ाई लड़ते हैं सड़क पे, जब प्रदर्शन करते हैं, तो मुख्यमंत्री जी डंडे से पिटवाते हैं, पानी से बौछार करवाते हैं। मुख्यमंत्री जी आप भूल गए हैं कि आप भी जो हैं उसी जेपी आंदोलन से लड़ के झगड़ के यहाँ तक पहुंचे और बिहार के मुख्यमंत्री बने, केंद्र में मंत्री बने। तो क्या आज के जो युवा सड़क पे लड़ रहे हैं अपनी हक की लड़ाई के लिए, तो आपको नागवार गुस्सा है?
सर, अ, मुख्यमंत्री की घर घर नल जल योजना को लेकर भी chirag paswan ने कई बार निशाना साधा है और उसी सिलसिले में तारकिशोर प्रसाद पर सवाल उठे हैं कि उन्होंने इसमें करोड़ों की कमाई की है गैरकानूनी तरीके से, तो इस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, nitish kumar जी के लाया गया कोई भी कानून हो, यूं कहें तो कार्य हो, सब का सब अधूरा है। नल जल योजना की जो बात आप कह रही हैं कि उप मुख्यमंत्री जी पे जो आरोप लगा है, ये आरोप अभी तक सिद्ध नहीं हुआ। बहरहाल बिहार सरकार के करीब करीब 99% मंत्रियों को अगर चेक कर लिया जाए, अगर जांच बैठा लिया जाए, तो इनके 99% मंत्री दोषी पाएंगे किसी न किसी घोटाले में। आज आप बिहार के किसी भी थाने में चले जाइए, वहां का दरोगा या इंस्पेक्टर जो कह लें, बिना पाँच सौ रुपये घूस लिए हुए एक आपका सनहा और एफआईआर दर्ज भी नहीं कर सकता है। आप देख ले कि कभी किसी डीएम के यहाँ छापा पड़ रहा है तो कभी किसी सीओ के यहाँ छापा पड़ रहा है। तो कहीं ना कहीं बिहार में बिहार के मुख्यमंत्री जी भ्रष्टाचार से लिपित हैं। मुख्यमंत्री खुद, मुख्यमंत्री जी का लाया हुआ पूर्ण शराबबंदी, क्या बिहार में पूर्ण शराबबंदी है? बिहार के प्रत्येक जिले में किसी न किसी दिन किसी न किसी प्रखंड या पंचायत में चौक चौराहे पर शराब की तस्करी आपको मामला सामने आएगा ही आएगा। और तो और कुछ दिन पहले शराब से कुछ लोगों की जान भी गई थी। तो मुख्यमंत्री जी के द्वारा लाया गया कोई भी कानून, कोई भी कार्य पूरा नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अधूरा ही अधूरा है।
जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये थे LJP के प्रदेश प्रवक्ता। इनका कहना है कि nitish kumar की सारी योजनाएं पूरी तरीके से फेल हैं और साथ में ये भी गंभीर आरोप लगाया है कि बिहार सरकार के तकरीबन निन्यानवे फीसदी नेता जो हैं वो किसी न किसी मामले में दोषी पाए जाएंगे अगर उन पर जांच कराई जाए तो। इसी तरीके की और भी कई खबरें हैं जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अगर आप उन खबरों को देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।